सो दोस्तों, ठंडी का वक्त शुरू हो गया है और जिस तरीके से गर्मी बेहिसाब हुई थी तो ठंडी के बेहिसाब होने का भी बहुत ज्यादा चांस है और यही एकदम सही टाइम है एक Geyser लेने के लिए। अगर आप एक Geyser ढूंढ रहे हो तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ five best electric geyser storage tank type वाले, जो आपको सात हजार के नीचे या उसके प्राइस सेगमेंट के आसपास मिलने वाले हैं। जो भी मैं पाँच Geyser बताने वाला हूँ वो पाँचों के पाँचों बेस्ट गीजर्स होने वाले हैं। This is not a ranking video, मैंने पाँचों के अलग-अलग ब्रांड्स के Geyser बताए हैं। और एक चीज दोस्तों, ये वीडियो में जो मैंने पाँचों Geyser बताया है वो कोई भी तरीके से स्पॉन्सर्ड नहीं है, कोई ब्रांड ने हमको पैसा नहीं दिया, ना ही Geyser हमारे घर में भेजा है। ये पूरे जो मैंने पाँच रिकमेंडेशन दी है आपको वो कंप्लीटली मेरे रिसर्च और मैंने मल्टीपल रिव्यूज और अलग-अलग साइट्स में पर्सनली स्टोर से विजिट करके और कुछ Geysers हम पर्सनली यूज करते हैं और try and trusted and, and reviewed by me. तो मैं रिकमेंड करूँगा आप लोगों को डिसाइड करना है कि कौन से ब्रांड्स की तरफ जाना है और कौन से रिकमेंडेशन की तरफ आपको जाना है। मैंने जैसे बोला कि ये स्टोरेज टैंक टाइप का Geyser है और जो तीन टाइप होते हैं वो होते हैं इंस्टेंट इलेक्ट्रिक टैंकलेस, जिसमें टैंक नहीं होता है, जहाँ पर पानी डायरेक्टली आता है और वो गर्म मिलता है। और तीसरा टाइप होता है गैस Geyser, जिसमें पावर आउटपुट गैस होती है। और चौथा होता है सोलर Geyser. मैं इंस्टेंट इलेक्ट्रिक टैंकलेस के ऊपर भी एक वीडियो बनाने वाला हूं। अगर आप लोग चाहते हो कि मैं सोलर और गैस Geyser के ऊपर भी वीडियो बनाऊं तो मैं एक पिन कमेंट डाल दूँगा, वहाँ पर अगर मेरे को ज्यादा लाइक आएँगे तो मैं डेफिनेटली उसके ऊपर बनाऊँगा। एक Geyser के अंदर तीन ही मेन इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं, एक होता है उसका थर्मोस्टेट, दूसरा होता है वाटर टैंक और तीसरी होती है हीटिंग एलिमेंट। अब काम एकदम सिंपल सा है, जब भी आप, अ, इलेक्ट्रिसिटी चालू करोगे तो थर्मोस्टेट हीटिंग एलिमेंट को चालू कर देता है और ये जो टेम्परेचर रेंज होती है वो 25 से 75 डिग्री तक ही रहती है। तो एक डिजायर्ड टेम्परेचर पे पहुँचने के बाद थर्मोस्टेट हीटिंग एलिमेंट को बंद कर देता है। बट अगर आपने पावर आउटपुट बंद नहीं करा तो वो हीटिंग एलिमेंट तो बंद हो जाएगा, पर जैसे ही टेम्परेचर डाउन होएगा तो थर्मोस्टेट वापस से हीटिंग एलिमेंट को चालू कर देता है। इन शॉर्ट इस तरीके से पावर आउटपुट वेरी करेगी, मतलब एनर्जी एफिशिएंट उस तरीके से वेरी करेगी। तो मैं आपको बता रहा हूं, अगर मैं बात करूँ, अ, अगर स्टोरेज टैंक की बात करूँ तो अगर आपके घर में एक से दो लोग हैं तो पाँच लीटर की स्टोरेज टैंक कैपेसिटी के साथ जाओ, दो से चार है तो आप दस लीटर की जाओ, और अगर तीन से छह लोग हैं जो मोस्टली एवरेज लोग घर में होते हैं तो पंद्रह लीटर, और अगर उससे ज्यादा लोग हैं पाँच से आठ लोग तो पच्चीस लीटर की स्टोरेज टैंक कैपेसिटी के साथ जाओ। ये वीडियो में मैं 15 लीटर की स्टोरेज टैंक कैपेसिटी वाले Geysers ही आपको बताने वाला हूँ। सो दोस्तों, मेरा नाम है आमिर, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, लेट्स बिगिन। सो दोस्तों, नंबर पाँच में मैं आपको रिकमेंड करूँगा क्रॉम्पटन का एर्नो नियो, जो कि 15 लीटर की स्टोरेज टैंक के, के साथ आता है। 2000 वॉट तक की इसकी मैक्सिमम पावर वॉटेज देखने मिल जाती है और 8 बार का प्रेशर ये हैंडल करता है। मतलब आपके घर से जो प्रेशर वाटर जिसके टैंक में जाने वाला है वो 8 बार तक ये हैंडल करता है। तीन लेवल की सेफ्टी देखने मिल जाती है, कैपिलरी थर्मोस्टेट देखने मिल जाता है, ऑटोमेटिक थर्मल कट ऑफ और मल्टी फंक्शनल वाल्व देखने मिल जाता है, जो आपके टैंक को हायर सेफ्टी और Geyser को हायर सेफ्टी प्रोवाइड करती है।
एंटी रस्ट है इसकी बॉडी और इसके अंदर स्पेशली डिजाइन मैग्नीशियम एनोड देखने मिल जाती है। ये सेल्फ सेक्रीफाइंग एनोड होती है, मतलब जो आपके हार्ड वाटर या फिर ऑक्सीडेशन से आपकी टैंक को बचाती है और टैंक की लाइफ बहुत ज्यादा बढ़ाती है। ISI mark nickel coated special element, मतलब जो हीटिंग एलिमेंट है वो आईएसआई मार्क दिया है, ये एक बड़ा प्लस पॉइंट है जो स्केल फॉर्मेशन और ऑक्सीडेशन से बचाता है आपके हीटिंग एलिमेंट्स को। और इसका जो हीटिंग एलिमेंट है वो कॉपर से बना हुआ है। क्रॉम्पटन आपको ये Geyser के ऊपर पांच साल की टैंक के ऊपर वारंटी देता है और दो साल की प्रोडक्ट के ऊपर वारंटी देता है। अगर मैं प्राइस की बात करूं तो अभी फिलहाल ये आपको 5998 का मिल रहा है और ऑलमोस्ट 6000 रुपीस का मिल रहा है। अगर मैं बात कर लूं प्रोज एंड कॉन्स की, तो प्रोज में मेरे हिसाब से ISI mark nickel coated special element एक बड़ा प्लस पॉइंट रहेगा और टेम्परेचर कंट्रोल नॉब हमेशा मेरे लिए एक बड़ा प्लस पॉइंट रहेगा कि वहां पर आप 25 से 75 डिग्री तक टेम्परेचर को कंट्रोल कर सकते हो। अगर मैं कॉन्स की बात करूं तो एक कॉन मेरे को ये लगता है कि इसमें इंस्टॉलेशन पेड है और जो पाइप्स वाइप्स जो लगने वाले हैं वो भी आपको अलग से लेना पड़ेगा। ये जो इसके प्राइस में उसके प्रोवाइडेड नहीं है। तो ये जो 6000 की प्राइस है वो साढ़े छह हजार या उससे ज्यादा जा सकती है। बट ओवरऑल एक बहुत ही ज्यादा शानदार Geyser है मेरे हिसाब से। You can definitely check out, link is in description. So दोस्तों नंबर चार पे मैं आपको रिकमेंड करूंगा एओ स्मिथ का एच एस ई, ये ब्रांड की सीरीज है। ये भी 15 लीटर की स्टोरेज टैंक की कैपेसिटी के साथ आता है। 2000 वॉट का मैक्सिमम वॉटेज देखने मिल जाएगा और 8 बार का प्रेशर ये हैंडल कर लेता है। इसके अंदर आपको फैक्ट्री सेट थर्मोस्टेट है, इसमें प्रेशर रिड्यूसिंग वाल्व नहीं दिया गया है। 75 डिग्री तक की इसकी लिमिट होती है। मल्टी फंक्शनल सेफ्टी वाल्व्स भी देखने मिल जाते हैं। इसकी जो आउटर बॉडी है, जो Geyser की आउटर बॉडी है, वो एबीएस प्लास्टिक से बनी हुई है, जो सुपीरियर ग्लॉसी और सरफेस फिनिश देती है। इनर का जो टैंक मटेरियल है वो blue diamond glass line tank दिया गया है, जो इसके इनर बॉडी को करोजन रेजिस्टेंट बनाता है। मेरे हिसाब से बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है ये। अगर मैं एनर्जी स्टार रेटिंग की बात करूं तो five star energy star rated है, जहां पर आपको मैक्सिमम एनर्जी सेविंग देखने मिल जाती है। एनोड रॉड देखने मिल जाती है, जो सेल्फ सेक्रीफाइसिंग एनोड रॉड मैंने बोला था मैग्नीशियम की होती है, जो आपको हार्ड वाटर और करोजन से बचाती है और टैंक की लाइफ को इंप्रूव करती है। अगर मैं वारंटी की बात करूं तो एओ स्मिथ आपको पांच साल की इनर टैंक के ऊपर वारंटी देता है, दो साल की इसकी ग्लास कोटिंग हीटिंग एलिमेंट के ऊपर वारंटी देता है और दो साल के प्रोडक्ट के ऊपर कॉम्प्रहेंसिव वारंटी देता है। अगर मैं प्राइस की बात करूं तो अभी फिलहाल ये six thousand nine hundred ninety nine almost seven thousand rupees का मिल रहा है। बात कर ले प्रोज एंड कॉन्स की, तो प्रोज में जो डायमंड ग्लास लाइन टैंक दिया गया है ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। और सबसे बड़ा प्लस पॉइंट इसके अंदर है आपको जीरो इंस्टॉलेशन चार्ज है, मतलब ब्रांड की तरफ से आपको इंस्टॉलेशन फ्री है, जहां पाइप वाइप इंस्टॉलेशन पूरा ये ब्रांड करके देगी, ये बड़ा प्लस पॉइंट है। अगर मैं कॉन्स की बात करूं तो इसके अंदर आपको टेम्परेचर कंट्रोलिंग नॉब नहीं मिलती, इसमें आपको फैक्ट्री सेट थर्मोस्टेट मिलता है, तो ये एक बड़ा कॉन लगा। बट ओवरऑल बात करें ये Geyser की, तो ओवरऑल एक बहुत ही शानदार Geyser है। You can definitely go for it. Link आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर देखने मिल जाएगी।
सो, दोस्तों नंबर तीन पे मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ बजाज का न्यू शक्ति नियो जो आपको 15 लीटर की स्टोरेज टैंक कैपेसिटी के साथ आता है। 2000 वॉट की मैक्सिमम पावर आउटपुट देखने मिल जाती है। आठ बार का प्रेशर ये आसानी से हैंडल कर लेता है। ग्लास लाइन इनर टैंक देखने मिल जाता है। जो इसका इनर टैंक है वो ग्लास लाइन इनर टैंक है। टाइटेनियम आर्मर टेक्नोलॉजी के साथ आता है। मैग्नीशियम रॉड मिलती है जो सेल्फ सेक्रीफाइसिंग रॉड होती है, एनोड रॉड, मतलब जो आपके hard water जो आता है अपने घर में या फिर करोजन से बताती है टैंक और टैंक की लाइफ इंक्रीज करती है, मतलब जीरो करोजन होने वाला है। टेम्परेचर कंट्रोलिंग नॉब देखने मिल जाती है, मतलब 25 डिग्री से लगभग 75 डिग्री तक आप कंट्रोल कर सकते हो। बट इसका जो टैंक का टेम्परेचर है ना, वो आपको कट ऑफ टेम्परेचर 50 डिग्री पे ही मेंटेन किया है चाइल्ड सेफ्टी के लिए। ये एडिशनल फीचर दिया गया है, मतलब आप नॉब से इसको 75 डिग्री कर सकते हो, बट इसमें कट ऑफ 50 डिग्री पे ही मेंटेन कर दिया गया है, जो मेरे को एक एडिशनल फीचर लगा चाइल्ड सेफ्टी के लिए। फाइव स्टार एनर्जी एफिशिएंट है ये आ, ये आ, Geyser. इसके अंदर जो इसकी टैंक का जो फ्लो है ना, वहां पर आपको स्प्रिल फ्लो टेक्नोलॉजी देखने मिल जाती है, जहां पर आपको 20% मोर हॉट वाटर देखने मिल जाता है। और पीयूएफ इंसुलेटेड है, मतलब जहां पर आपका इंसुलेशन अलग से प्रोवाइड करी है पीयूएफ की। फोर इन वन आपको मल्टी फंक्शनल सेफ्टी वाल्व देखने मिल जाएंगे। फायर रिटार्डेंट, इसका जो केबल है वो फायर रिटार्डेंट है, फायर फायर रेजिस्टेंट है, वो एक बड़ा प्लस पॉइंट लगा। बजाज आपको एक साल की कॉम्प्रहेंसिव वारंटी देता है प्रोडक्ट के ऊपर, टैंक के ऊपर आपको पांच साल की वारंटी देता है और हीटिंग एलिमेंट पे दो साल की वारंटी देता है। अगर मैं प्राइस की बात करूं तो अभी फिलहाल ये आपको पांच हजार सात सौ निन्यानवे रुपए में मिल रहा है, मतलब फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज के आसपास मिल रहा है। अगर मैं प्रोज की बात करूं तो टेम्परेचर कंट्रोलिंग नॉब एक बड़ा plus point. Second, titanium armour technology दी गई है जो इसके इनर टैंक में जो इसको करोजन और ऑक्सीडेशन से बचाती है। साथ ही साथ इसके अंदर जो चाइल्ड सेफ्टी वाला दिया गया है, जहां कट ऑफ टेम्परेचर 50 डिग्री पे मेंशन किया गया है, वो एक बड़ा प्लस पॉइंट है। अगेन कॉन में पेड इंस्टॉलेशन है, जहां पर आपको पाइप और इंस्टॉलेशन के लिए अलग एडिशनल पैसा देना पड़ता है, तो उसका 500 600 अलग से कैलकुलेट करके जोड़ लेना, तो ये पैसा उस हिसाब से जाता है। मेरे हिसाब से ये जो बजाज का नियो शक्ति नियो एक बहुत ही ज्यादा शानदार Geyser है 15 लीटर की स्टोरेज कैपेसिटी के साथ, तो definitely you can go for it. Link आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर देखने मिल जाएगी। सो दोस्तों नंबर दो पे मैं आपको रिकमेंड करूंगा we guard का डिवाइनो। 15 लीटर की स्टोरेज कैपेसिटी के साथ इसकी टैंक आती है, 2000 वॉट तक की मैक्सिमम वॉटेज ये लेता है और 8 बार का प्रेशर ये हैंडल कर लेता है आराम से। इसके अंदर जो इसकी इनर टैंक है वो थिक और हाई डेंस सीएफएस दिया गया है, मतलब no chloro fluorocarbon free PUF insulation के साथ आती है, मतलब जहां पर आपको हीटिंग रिटेंशन ज्यादा मिलने वाला है, मतलब आपका अगर एक बार पानी गर्म हो जाता है तो वो जल्दी से अपनी मतलब टेम्परेचर नहीं लूज करता, मतलब ज्यादा टाइम तक गर्म रहेगा। एनिमल कोटिंग प्रोटेक्शन दिया गया है इनर टैंक के साथ, ये एक बड़ा प्लस पॉइंट है। इनक्लॉय 800 का ग्लास कोटेड हीटिंग एलिमेंट दिया गया है, ये एक बड़ा प्लस पॉइंट है। जो इसका हीटिंग एलिमेंट है वो ग्लास कोटेड है, मतलब ये ऑक्सीडेशन और बाकी करोजन से इसको बचाता है।
थिक मैग्नीशियम एनोड दिया गया है इसके अंदर। मैंने बोला जो सेल्फ सेक्रीफाइसिंग एनोड इसके अंदर डालना एक बड़ा प्लस पॉइंट होता है, जो मतलब ऑक्सीडेशन, कार्बोनेशन और जो टैंक की आ, जो लाइफ स्पैन है ना उसको इंक्रीज करता है। मतलब आपको मतलब दो तीन साल बाद वो एनोड को चेंज करना पड़ेगा, पर बड़ा खर्चा कोई नहीं आने वाला टैंक के ऊपर। और जो इसका टैंक है ना वो सिंगल वेल्ड टैंक बना हुआ है। इसका जो डिजाइन है वो सिंगल वेल्ड डिजाइन है, मतलब ऐसा एकदम फ्लॉलेस डिजाइन लगता है। और जो मेन जो इसका जो टैंक का मटेरियल है ना वो high high grade mild steel से बना हुआ है, जो मतलब और एक बड़ा प्लस पॉइंट है, जो मतलब ऐसा नहीं है कि जो करोजन रेजिस्टेंट नहीं है, अच्छा अच्छा मटेरियल यूज किया गया है। एडवांस थर्मोस्टेट देखने मिल जाता है इसके अंदर और थर्मल कट ऑफ मैकेनिज्म भी देखने मिल जाता है और ड्यूअल ओवर हीटिंग प्रोटेक्शन जैसे features भी आपको इसके अंदर देखने मिल जाते हैं। Five in one multi functional safety valve देखने मिल जाता है और साथ ही साथ इसके अंदर एक्सेसिव प्रेशर को जो बिल्डअप होता है इसको भी रिड्यूस करता है, वैक्यूम फॉर्मेशन को भी रिड्यूस करता है, रिवर्स वाटर फ्लो को भी कंट्रोल करता है। That's a very big plus point. Five star energy star rated है ये we guard का Geyser. अगेन यहाँ पर एनर्जी में भी कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया है। टेम्परेचर कंट्रोल नॉब मेरे हिसाब से एक बड़ा प्लस पॉइंट है, ये भी इसके अंदर देखने मिल जाता है। 25 डिग्री टू 75 डिग्री तक आप आसानी से कंट्रोल कर सकते हो। अगर बात करें वारंटी की तो we guard आपको प्रोडक्ट के ऊपर दो साल की वारंटी देता है, तीन साल की आपको हीटिंग एलिमेंट पे वारंटी देता है और पांच साल की इनर टैंक पे वारंटी देता है। अगर प्राइस पॉइंट की बात कर लूं तो अभी फिलहाल ये आपको छह हजार एक सौ निन्यानवे मतलब छह हजार दो सौ रुपए के आसपास मिलता है। अगर मैं प्रोज एंड कॉन्स की बात करूं तो प्रोज हिसाब से टेम्परेचर कंट्रोलिंग वाल्व एक बड़ा plus point, glass coated heating element देखने मिल जाती है, फाइव वन आपको मल्टी फंक्शनल सेफ्टी वाल्व देखने मिल जाता है जहां पर रिवर्स वाटर फ्लो को, वैक्यूम फॉर्मेशन, प्रेशर बिल्डअप को सबको ये कंट्रोल कर सकता है एंड डेफिनेटली एक बड़ा प्लस पॉइंट है। अगर मैं कॉन्स की बात करूं तो अगेन we guard यहां पर आपको इंस्टॉलेशन नहीं देता, आपको इंस्टॉलेशन का अलग खर्चा लगेगा, पाइप का अलग खर्चा लगेगा, तो ये एक बड़ा सा कॉन लगता है, बट इतना भी बड़ा कॉन नहीं है जो जिस हिसाब से features है इसके। तो ओवरऑल एक बहुत ही ज्यादा शानदार Geyser है, you can definitely go for it. Link आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर देखने मिल जाएगी। सो दोस्तों नंबर वन पे मैं आपको रिकमेंड करूंगा हैवेल्स का मोन्जा ईसी 15 लीटर की स्टोरेज टैंक के साथ आता है। 2000 वॉट तक की मैक्सिमम पावर वॉटेज इसमें भी देखने मिल जाएगी। आठ आठ बार का प्रेशर ये भी हैंडल कर लेता है। Four star energy star rated है। एडजस्टेबल नॉब इसके अंदर भी देखने मिल जाती है, जहां टेम्परेचर को आप 25 डिग्री से 75 डिग्री तक आसानी से कंट्रोल कर सकते हो। मल्टी फंक्शनल सेफ्टी वाल्व देखने मिल जाएगी जो आपके टैंक को इंटरनल और एक्सटर्नल प्रेशर से बचाती है। और जो इसका जो टैंक है वो सिंगल वेल डिजाइन है और जो बनी है स्टील से, सुपीरियर स्टील से बनी हुई है। इनक्लॉई का ग्लास कोटेड हीटिंग एलिमेंट इसमें भी मिलने मिल जाता है, जो वी गार्ड में भी देखने मिल गया था और आपको हेवेल्स में भी देखने मिल जाता है, जो इसका हीटिंग एलिमेंट है वो ग्लास कोटेड दिया गया है जो बहुत ज्यादा शानदार है और एक्सीलेंट रेजिस्टेंट है ये ऑक्सीडेशन और कार्बनाइजेशन के लिए, और हाई टेम्परेचर सेटिंग पे भी ये करोजन से बचाता है, चाहे वो एक्सटर्नल hard water हो, कहीं कोई घर में एकदम hard water आता है उससे भी बचाता है। सेल्फ सेक्रीफाइसिंग एनोड देखने मिल जाती है, वो भी स्टेनलेस स्टील कोर के साथ आती है ये, जो मतलब आप एक डेढ़ साल के अंदर चेंज करते हो, पर इसके वजह से आपकी टैंक को मेजर कोई डैमेज नहीं होता है, जो टैंक को करोजन एलिमेंट से बचाती है। अगर मैं बात करूं वारंटी की तो हैवेल्स आपको दो साल की प्रोडक्ट के ऊपर वारंटी देता है, पांच साल की आपको टैंक के ऊपर वारंटी देता है और दो साल की आपको इसके हीटिंग एलिमेंट पे वारंटी देता है। अगर मैं प्राइस की बात करूं तो आपको ये 7398 का मिल रहा है, मतलब सात हजार चार सौ रुपए के आसपास मिल रहा है। बट इसके ऊपर अगर मैं प्रोज एंड कॉन्स की बात करूं, प्राइस थोड़ा हाई जरूर लग रहा रहेगा, but wait, pros and cons सुन लो। अगर प्रोज की बात करूं तो ग्लास कोटेड हीटिंग एलिमेंट देखने मिल जाती है, एडजस्टेबल नॉट देखने मिल जाती है, जीरो इंस्टॉलेशन चार्ज है इसका। सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसमें इंस्टॉलेशन का चार्ज कुछ नहीं है, ब्रांड आपको फ्री इंस्टॉलेशन देने वाली है। और साथ ही साथ इसके अंदर जो पाइप्स है ना, वो भी ऐसे नॉर्मल प्लास्टिक पाइप नहीं है या हीट रेजिस्टेंट पाइप नहीं है, इसके अंदर आपको फ्लेक्सी पाइप देखने मिल जाती है, वो भी स्टेनलेस स्टील की। That's again a big plus point, मतलब कोई एडिशनल चार्ज नहीं देने वाले हैं आप। तो ये सात साढ़े सात हजार, सात हजार चार सौ में फिर भी एक वर्थ है और ये डेफिनेटली सात हजार के नीचे भी आता है। अगर मैं कॉन्स में बात करूं तो फोर स्टार एनर्जी रेटेड है, बट मेरे को कोई ऐसा बड़ा मेजर कॉन नहीं लगता। ओवरऑल एक बहुत ही ज्यादा शानदार Geyser है मेरे हिसाब से। I would recommend at number one. But जो मैंने पांचों Geyser बताया वो भी सारे बेस्ट है। अगर आपको मैंने पांचों अलग ब्रांड्स के इसके बताया कि आप अपनी चॉइस अपने हिसाब से ले सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको कोई और क्वेश्चन हो तो प्लीज मेरे को कमेंट सेक्शन में मेंशन करना, मैं कोशिश करूंगा उसकी आंसर देने के लिए। मैं एक पिन कमेंट भी डालने वाला हूं, चाहे मैं सोलर Geyser और साथ ही साथ गैस Geyser पे वीडियो बनाऊं या नहीं, उसके ऊपर अगर मेरे को ज्यादा रिस्पॉन्स आएगा तो डेफिनेटली बनाऊंगा। जो भी मैंने पांचों Geyser बताए हैं उनकी बेस्ट बाइंग लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर देखने मिल जाएगी, तो जरूर से वहां पर चेकआउट करना। जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay healthy, stay safe, bye.